So hello hlo guyz, आज का टॉपिक है कि ash galar region जीतेगा या नहीं जीतेगा। जहाँ तक मुझे लगता है कि ash galar region जीतेगा। तो देखो अभी तक ऐश ने टोटल सात रीजन घूम चुका है और गलार के साथ आठ रीजन, और उन सात रीजन में ऐश को सभी रीजन में हार मिले सिवाय अलोला ली अलोला में। और अलोला में ऐश के पोकेमोन इतने ताकतवर थे कि उनकी वजह से ऐश जीत पाए, और अब गलार में तो उनसे भी ताकतवर पोकेमोन ऐश ने कैच कर लिया है। देखो ड्रैगनाइट एक सूडो लेजेंडरी पोकेमोन, गेंगार, लुकैरियो का पावर तो हमें पता ही है, और पिकाचू हमेशा की तरह एकदम पावरफुल, इंटेलियन, रिलाबूम और मचैम्प, लेटियस, आर्टिकोलो, स्लोकिंग को वो कैच कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता है, लेकिन कर दिया तो ये लेजेंडरी पोकेमोन भी शामिल हो जाएंगे ना, तो हार कैसे सकता है। और सेप्टाइल, ग्रीनिंजा, गीबॉल, पिजियट, लैप्रोस, मेलमेटर और लाइगन रॉक तो रिटर्न भी आ रहे हैं, तो उसकी तो इसका हारना नामुमकिन है यार। इसने अलोला लीग अपने पोकेमॉन की स्ट्रेंथ और पावर से जीता था, अभी ऐश का गलार के पोकेमॉन की स्ट्रेंथ तो उससे भी डबल है यार, और वो हार खेल सकता है। और ऐश के गलार के पोकेमॉन अभी इतने ताकतवर है ना कि उसके सामने वर्ल्ड बिगेस्ट ट्रेनर रेड भी आ जाए ना तो भी ऐश उसे हरा दे। और अगर उसका लुकैरियो बॉन्ड इवॉल्व हो जाए ना तो उसकी टीम तो भाई साहब कालोस को भी जीत जाएगी, कालोस को भी पीछे छोड़ देगी। जहाँ तक मेरा मानना है कि ऐश का कालोस टीम अलोला से भी ताकतवर था, बस ऐश का एनिमी अलान उस वक्त थोड़ा ताकतवर था ऐश के गलार के एनिमी से, इसलिए ऐश हार गया कालोस रीजन। कालस के पोकेमॉन तो इतने ताकतवर भी थे, और कालस को पीछे छोड़ देना ये कोई कमजोर बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है गलार पोकेमॉन के लिए। और देखो यार ऐश इतनी मुश्किल से अलोला लीग भी जीता था, और ये बताया गया था कि ऐश अपने पोकेमॉन की वजह से जीता, उनकी स्ट्रेंथ से वजह स्ट्रेंथ की वजह से जीता। और अब गलार में तो बहुत ताकतवर पोकेमॉन है यार, तो अगर पोकेमॉन कंपनी हरा देते तो पोकेमॉन फैंस को काफ़ी ऑफेंड होना पड़ेगा यार, इसलिए मुझे तो लगता है कि पोकेमॉन कंपनी जिता देंगे ऐश को, और ash galar region जीतेगा ही जीतेगा। अगर ash galar region नहीं जीता ना तो हम कोई पोकेमॉन फैंस खुशी नहीं होगा, सब निराशा में जिएंगे यार। तो जहाँ तक मुझे लगता है कि ash galar region जीतेगा ही जीतेगा, और उसे जीतना भी चाहिए। तो अब आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, Share कर दीजिए, चैनल को Subscribe कर दीजिए और बाजू वाला घंटा जरूर दबाइएगा। तो अब स्टे सेफ स्टे होम, तब तक के लिए बाय बाय।
मैं हूँ सिकंदर, यूं ही कटते लंबे रास्ते, सभी साथ मेरे दोस्त हैं, नहीं थके रुके ना कभी, एडवांस बैटल है चुनौती कड़ी, ज़मीं आसमां और सागर से हार जाएंगे वो कोशिश।